यह है अंजीर का फेंड इसी को मैं तोल रहा हूं हूं फला हुआ है अंजीर इसको मैं तोल रहा हूं इसको तोलने के बात मैं अपने मुर्गियों को दूँगा इसका रेट दो हजार रुपर किलो रहता है यह ब्लड बढ़ाने के लिए यूज होता है अंजीर इसको मैं तोड़ा हूँ, इसको मैं अपने मुर्गियों को देता हूँ, मुर्गिया बड़ा प्यान से खाती है, इसको देखिए कैसे खाती है, यह मुर्गिया उक पकल के खा गया, यह काया है, इस प्रकाश में मुर्गिया खाती है, इस बदली के मौसा में हरे घास हो गया, हैं न है यह सब देना पड़ता है मुर्गियों को देखिए गंदों के बीच में फार्म बना है एब धुक के गर्मी के मौसम इसलों ज्च नहीं के पर दिया जाता है इस प्रकास इसको चाड़ा दिया जाता है uityये हरी घास यहां पर बारी में मा डाल देथा हूं इसको मुर्गें खाती है अभी मेरी एक मुर्गी अंडे पे आ चुकी है 6 माइने 5 माएनने के बाद मुर्गियां अंडा देना सुरू करती है देखिए कितना प्यान से खाजिये चितना अच्छा बैठी उए है बिलकुल सुस्ता हेल्दी पालन करना है यहlar적 इस sont इस टाइप से जुगार करके बनाना पड़ता है जिससे 50-60 मुर्गियां अराम से पलती है आपके घर में कोई टेंसर नहीं कोई दिक्कत नहीं आपको चारा का कमी हो रहा है तो दो चारगियां बेशो जिससे आपको क्या चारा होते हैं देखे कितना प्यार से बैठी हुए रहा में बैलार फिर में ला दो और देदो उखा जाती है देखिए आगया अपना उखार है यह तकाली में देने से क्या होता है ना कि तीन टाइम देना पड़ता है क्योंकि इसमें बीट कर देती है गंदगी कर देती है वहीं फीडर हो गया और ड्रिंकर हो गया इसमें जै तो आपको तीन टेम देना पड़ता है तो आपकी मर्जी है आप पैसा लगा कर सकते तो अच्छी बात है पैसा नहीं लगाओगे तो महनत करना पड़ेगा आप सफाई बहुत जारी है उसके बाद ऐसा स्वस्त मुर्गा मुर्गी तैयार होगा तो लाइक कीजिए सब्सक्रा